Hello everyone, welcome back to Topper Brains. आज चैप्टर सेवन Future Technologies जो 2024 में न्यू चैप्टर ऐड किया गया है Longman New Images next class 6 के बुक में, तो वो चैप्टर मैं अभी पढ़ाने वाला हूँ। हमारे viewers student at the rate Sam dash जिनका नाम है, अभी उनका तो नाम मुझे पता नहीं है, तो उनका जो आईडी है वही मैं बोल रहा हूँ, सैम डैश। मैं एट द रेट करके मेंशन भी कर दूँगा उसको, तो उसको मैं thanks बोलना चाहता हूँ इंफॉर्मेशन देने के लिए कि चैप्टर चेंज हुए हैं। और भी कोई चैप्टर अगर चेंज हुए हैं तो ज़रूर मुझे इन्फॉर्म कीजिए। न्यू चैप्टर कोई ऐड हुआ है तो और मुझे मेरे ईमेल आईडी पे आप सेंड कर देंगे अगर पीडीएफ, तो मैं उसको पढ़ा भी दूंगा। ठीक है, तो आप कमेंट कीजिएगा कोई और चैप्टर पढ़ाना होगा, न्यू चैप्टर अगर ऐड हुआ होगा तो कोई भी क्लास में, तो मुझे आप इन्फॉर्म कर दीजिएगा। तो चलिए हम लोग इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। <clears throat> List any five technological devices that you use in daily life. तो टेक्नोलॉजिकल डिवाइसेस, तो टेक्नोलॉजिकल डिवाइसेस से आप तो परिचित होंगे ही। आज आप जिस चीज़ से मैं ये वीडियो बना रहा हूँ वो भी उसी का ही फल है, उसी का ही है सब कुछ। टेक्नोलॉजिकल डिवाइसेस, मेरे हाथ में एक स्मार्टफोन है, आपके हाथ में भी शायद मोस्ट प्रोबेबली एक स्मार्टफोन होगा जिससे आप पढ़ाई कर रहे होंगे। Read out your list in front of the class. तो टेक्नोलॉजिकल डिवाइसेस जो हम लोग अभी बेसिकली जनरली सबको यूज़ करते हैं वो है हमारे पास एक मोबाइल फ़ोन, स्मार्टफोन जिसको हम लोग बोलते हैं, टैबलेट भी होगा किसी के पास, लैपटॉप भी होगा किसी के पास, है ना। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको अभी डीप में हम लोग नहीं जा रहे हैं, हम लोग डीप में जाएंगे इस चैप्टर में। तो चलिए हम लोग देखते हैं टेक्नोलॉजी का जो डेवलपमेंट हुआ है, टेक्नोलॉजी किस तरह से प्रभाव हमारे लाइफ को प्रभाव, हमारे लाइफ पे कैसे प्रभाव डाला है और आगे किस तरह से हमारे लाइफ को प्रभावित करने वाला है, वो सब पॉसिबिलिटीज़ इस चैप्टर इस चैप्टर में हम लोग बेसिकली देखने वाले हैं। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को। Technology plays a huge role in our lives. हम लोग तो जानते ही हैं, बिना टेक्नोलॉजी के तो हम लोग एक कदम नहीं चल पा रहे हैं, बिना टेक्नोलॉजी के कोई काम नहीं कर रहे, बिना टेक्नोलॉजी के हम लोग कुछ भी नहीं करते हैं, ना ही सोचते हैं। सोच भी रहे हैं तो भी हमारे हाथ में कुछ ना कुछ है टेक्नोलॉजी से related. Technology plays a huge role in our lives, ये तो हंड्रेड परसेंट सच बात है, ह्यूज रोल प्ले कर रहा हमारे लाइफ में। In the past few decades, science and technology have changed our lives in astonishing ways. तो कुछ ही दशकों पहले, फ्यू डिकेड्स, डिकेड्स मतलब वन डिकेड मतलब दस साल, है ना, जिसको हिंदी में दशक बोलते हैं, एक दशक, दो दशक। तो पिछले कुछ दशकों में साइंस एंड टेक्नोलॉजी में इतना डेवलपमेंट हुआ है जो कि एस्टोनिशिंग है। एस्टोनिशिंग मतलब आश्चर्यचकित तरीके से उसमें डेवलपमेंट हुआ है, एकदम आश्चर्य करने वाला जो डेवलपमेंट हुआ है साइंस एंड टेक्नोलॉजी में, वो हुआ है पिछले कुछ दस बीस सालों में, है ना। टिल टू डिकेड्स अगो, बीस साल पहले ही we didn't have any smartphones और ऐप्स। बीस साल पहले ही अगर हम लोग पीछे चले जाएंगे टू थाउजेंड में, टू थाउजेंड फोर में अगर भी हम लोग चले जाएंगे तो टू थाउजेंड फोर में हमारे पास स्मार्टफोन्स नहीं थे, हमारे पास एप्लीकेशंस नहीं थे।
वैसे 2004 में मैं कौन से क्लास में था पता है आपको? 2004 में मैं क्लास एट्थ में था और 2006 में मैंने टेंथ का बोर्ड दिया था 2006 में। ओके, तो 2004 में जब मैं एट्थ में था तब हमारे पास कोई फ़ोन नहीं था, इवन बेसिक फ़ोन भी नहीं था। घर में, पूरे गांव में किसी एक के घर में वो पोर्टेबल फ़ोन हुआ करता था, टेलीफोन, जिसके घर में किसी का फ़ोन आ गया तो हम लोग उसके घर पे जाते थे, लाइन लग के बैठे हुए रहते थे, किसी का फ़ोन आने वाला है तो किसी का फ़ोन आता था तो वो लोग बुला देते थे गांव से कि आपका आपका फ़ोन आने वाला है, आ जाइए आप पाँच बजे चार बजे। तो पूरे गांव में एक टेलीफोन हुआ करता था। सोचो 2004 और अभी 2024, 20 साल बाद ही इतना खतरनाक चेंजेस आ गया है कि अभी शायद ही कोई ऐसा इंसान मिलेगा जिसके हाथ में स्मार्टफोन नहीं होगा। सोचो 20 सालों में कितना खतरनाक डेवलपमेंट हुआ है। Today a life without these technologies is unimaginable. एकदम करेक्ट बात है, ये लाइन जो है ये एकदम धांसू लाइन है। टुडे आज जो है लाइफ जो है एकदम मतलब अनइमेजिनेबल है, हम लोग सोच भी नहीं सकते हैं। बोल तो रहे हैं, आप स्मार्टफोन ही छोड़ दो, बाकी के गैजेट्स तो छोड़ो ही, उससे उसका तो बात ही मत करो बाकी गैजेट्स का या बाकी टेक्नोलॉजिकल जो भी हम लोग यूज़ कर रहे हैं, टेक्नोलॉजी का दिया हुआ जो भी गिफ्ट है वो सबको छोड़ दो, सिर्फ स्मार्टफोन को तुम बात करो। स्मार्ट को स्मार्टफोन को छोड़ दो, एक सप्ताह तक क्या छोड़ सकते हो, एक दिन तक छोड़ सकते हो? एक एक मिनट में हम लोगों को आदत है अपने नोटिफिकेशन चेक करने का, एक एक मिनट में हम लोग खोल के देखते हैं, ऐसा आदत लग चुका है। खाना नहीं मिलेगा आदमी ज़िंदा रह जाएगा, लेकिन स्मार्टफोन पे बिना हमको नहीं लगता कि कोई ज़िंदा रह पाएगा, ऐसा आदत लग चुका है। While technology already plays a significant role in our daily lives, its influence is on going to increase in the future. Technology का जो लाइफ है, टेक्नोलॉजी का जो रोल है, सॉरी, हमारे लाइफ में, वो सिग्निफिकेंट रोल है, बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइफ है हमारे डेली लाइफ में। डेली के दिनचर्या में हम लोग टेक्नोलॉजी को यूज़ कर रहे हैं, है ना। इसका इन्फ्लुएंस जो है फ्यूचर में और भी और बढ़ता जाएगा, increase in future. Let's take a look at some of the exciting new ideas and concepts that are going to change the way we live in the future. अब स्मार्टफोन को तो छोड़ दो, अभी कुछ और ही बात करने वाले हैं जो कि टेक्नोलॉजी हमें देने वाला है और दे चुका है इवन, जिसका डेवलपमेंट होना सिर्फ बाकी है। तो हम लोग देखेंगे कुछ ऐसे एक्साइटिंग आइडियाज़ और कॉन्सेप्ट्स जो हमारे लाइफ को, जो हमारे फ्यूचर को पूरा पूरी चेंज कर देगा। तो उसी में से एक टेक्नोलॉजी है थ्री डी प्रिंटिंग। तो हम लोग यहाँ पे तीन टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स को देखने वाले हैं। पहला है थ्री डी प्रिंटिंग। ओके, तो थ्री डी प्रिंटिंग होता क्या है? थ्री डी प्रिंटिंग में हम लोग बेसिकली पढ़ेंगे थ्री डी प्रिंटर्स के बारे में, थ्री डी प्रिंटर्स, ठीक है। जैसे हम लोग कोई पेपर पे हम लोग कुछ लिखते हैं, तो पेपर पे अगर कुछ लिखते हैं तो वो टू डी हो गया, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस, ठीक है, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस।
जब पेपर या प्लेन पे कुछ लिखते हैं तो। लेकिन जब यहाँ पे उसका हाइट अगर निकल जाए तो वो थ्री डी हो जाता है, है ना। जब उसका हाइट मिल जाएगा, उसको एक हाइट मिल जाएगा तो वो थ्री डी कहलाता है। बेसिक बात है ये। ओके, अभी थ्री डी प्रिंटर्स के बारे में पढ़ेंगे। Three D printers are a new are a new generation of machines that that can make everyday things. Three D printers जो है न्यू जनरेशन का कुछ मशीन्स है जो कि एवरीडे थिंग्स को बना सकते हैं, डेली यूज़ का थिंग्स को बना सकते हैं, प्रिपेयर कर सकते हैं। The uniqueness of this technology, इस टेक्नोलॉजी का यूनिकनेस क्या है, इस टेक्नोलॉजी में अलग बात क्या है। तो यूनिकनेस मतलब कुछ अलग है। क्या अलग है इस टेक्नोलॉजी में, थ्री डी प्रिंटिंग में क्या अलग बात है? The uniqueness of this technology lies in the fact that it can produce different kinds of objects in different materials all from the same machine. तो इस टेक्नोलॉजी का खासियत है, यूनिकनेस है कि ये जो है ये डिफरेंट काइंड्स ऑफ ऑब्जेक्ट बना सकता है, अलग-अलग तरीके का चीज़ बना सकता है डिफरेंट मटेरियल से, इन डिफरेंट मटेरियल्स, और एक ही मशीन से, ऑल फ्रॉम सेम मशीन, एक ही मशीन से अलग-अलग टाइप का चीज़ बना सकता है। तो ऐसा मशीन है three D printing, three D printers, है ना। तो इसका टेक्नोलॉजी में ये एक खासियत है कि एक ही मशीन से ये अलग-अलग चीज़ बना सकता है अलग-अलग मटेरियल में। Right now three D printers can produce relatively simple objects like ceramic cups, plastic toys और मशीन पार्ट्स। अभी करंटली थ्री डी प्रिंटर्स क्या कर रहे हैं, थ्री डी प्रिंटर्स जो है वो प्रोड्यूस कर रहा है सिंपल ऑब्जेक्ट, जैसे कि सेरामिक कप्स हो गए, प्लास्टिक के टॉयज़ हो गए, मशीन के पार्ट्स हो गए। अभी करंटली ये सब प्रिंट कर रहे हैं। But in future these machines will be capable of making complex objects too. लेकिन इस फ्यूचर में क्या होने वाला है, ये जो मशीन्स है ये इसमें इतनी क्षमताएँ हैं, इतना क्षमता, इतना केपेबल है ये सब मशीन कि फ्यूचर में कॉम्प्लेक्स ऑब्जेक्ट भी बनाएगा ये। कॉम्प्लेक्स ऑब्जेक्ट मतलब बहुत बड़ा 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 चीज़, जटिल चीज़ भी इसको बना, इस ये बना सकता है, इतना केपेबल है ये, फ्यूचर में होगा। अभी तो छोटा मोटा चीज़ सेरामिक का, प्लास्टिक टॉयज़ वगैरह बना रहा है, लेकिन फ्यूचर में बहुत पॉसिबिलिटीज़ है इसके साथ, थ्री डी प्रिंटर्स के साथ। They have the potential to replace traditional factories with a single machine. देख रहे हो कितना बड़ा बात बोला गया है यहाँ पे कि ये जो थ्री डी प्रिंटर्स है इसके पास इतना पोटेंशियल है, इतना दम है कि ये पुराने टाइप के जो फैक्ट्रीज है, ट्रेडिशनल फैक्ट्रीज जो हैं, जो चले आ रहे हैं सालों साल से, उन सबको भी रिप्लेस करने का क्षमता है इसमें एक सिंगल मशीन का। सोचो कितना दमदार चीज़ है ये three D printing. The idea behind the three D printing process is to turn a whole object into thousands of tiny slices. क्या आइडिया है थ्री डी प्रिंटिंग के पीछे? थ्री डी प्रिंटिंग का आइडिया क्या है? इस प्रिंटिंग का आइडिया है, ये एक प्रोसेस है जो एक पूरा ऑब्जेक्ट को, पूरा सामान को वो हज़ारों छोटे छोटे स्लाइसेज में बांट देता है, हज़ारों छोटे छोटे स्लाइसेज में बांट देता है, हज़ारों छोटे छोटे स्लाइसेज में, लिटिल टाइनी लिटिल स्लाइसेज में बांट देता है, टुकड़े कर देता है। And then build the object from the bottom up, और फिर से ऑब्जेक्ट को एकदम निचले स्तर से उस नए ऑब्जेक्ट को बना देता है, स्लाइस बाय स्लाइस, एक एक स्लाइस यूज़ करके, स्लाइस बाय स्लाइस यूज़ करके न्यू ऑब्जेक्ट फिर से बना देता है। Those tiny layers stick together to form a solid object. और ये जो टाइनी लेयर्स है, ये जो एक एक लेयर्स है छोटा छोटा, ये लेयर जो है आपस में चिपक करके एक सॉलिड ऑब्जेक्ट बना लेता है। In future you may be capable of printing a whole bike, handle bars, saddle, frame, wheel, brakes, pedal and chain without using any tools. तो फ्यूचर में हम लोग इन सारी चीज़ों को बना पाएँगे थ्री डी प्रिंटिंग के प्रोसेस से। क्या क्या है, पूरा बाइक, पूरा मोटरसाइकिल बना सकेंगे, हैंडल बार्स मोटरसाइकिल का, मोटरसाइकिल का जो सीट होता है, सैडल, उसका फ्रेम, व्हील्स, ब्रेक्स, ये सब कुछ, चेन वगैरह, ये सब कुछ बिना टूल्स के यूज़ किए हुए हम लोग थ्री डी प्रिंटर से बना सकते हैं, बना पाएँगे फ्यूचर में। The day will come when we will be able to produce other complicated objects like mobile phones, cars और even houses using this technology. देखो यहाँ पे क्या बोला गया, ऐसा दिन भी आएगा, the day will come when we will be able to produce other complicated objects. तो ऐसा दिन भी आएगा फ्यूचर में जब हम लोग इस तरह के कॉम्प्लिकेटेड ऑब्जेक्ट्स, डेली यूज़ के जो कॉम्प्लिकेटेड ऑब्जेक्ट्स होते हैं, बहुत सारा जो टिपिकल कॉम्प्लिकेटेड ऑब्जेक्ट्स होते हैं, जैसे कि मोबाइल फ़ोन हो गया, हमारे घर के कार्स, फोर व्हीलर, हमारा घर, ये सब भी हम टेक्नोलॉजी के थ्रू, इस टेक्नोलॉजी के थ्रू बना पाएँगे नियर फ्यूचर में। The future holds immense possibilities for this technology. आने वाला जो फ्यूचर है इसमें असीम क्षमताएँ हैं, इमेंस पॉसिबिलिटीज़, इमेंस पॉसिबिलिटीज़ मतलब बहुत ही ज़्यादा क्षमताएँ भरी हुई हैं इस टेक्नोलॉजी में। यहाँ तक कि हम लोग मोबाइल फ़ोन, कार, हमारे घर, हाउसेज को भी बना पाएँगे थ्री डी प्रिंटर से, सोचो। और दूसरा टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट है, पहला है थ्री डी प्रिंटिंग, दूसरा है इंटरनेट ऑफ थिंग्स, आईओटी जिसको बोलते हैं, internet of things. The internet of things refers to group of connected devices that collect and send, that collect, send and act on the data they acquire from their surroundings, surrounding environments using embedded sensors, processors and communication hardware. Internet of things क्या है? इंटरनेट ऑफ थिंग्स को समझने के लिए हम लोगों को समझना होगा कि इंटरनेट जो है, जो हम लोग यूज़ करते हैं उसको मत समझो। इंटरनेट का मतलब समझ लो एक ग्रुप ऑफ डिवाइसेस, ठीक है। इंटरनेट का मतलब एक जाल समझ लो, एक नेट समझ लो, एक ग्रुप ऑफ डिवाइसेस है ये, है ना। इंटरनेट ऑफ थिंग्स क्या है? ग्रुप ऑफ कनेक्टेड डिवाइसेस, जो आपस में कनेक्टेड है, जो क्या करता है, डेटा को कलेक्ट करता है, सेंड करता है और उस डेटा पे एक्ट भी करता है, मतलब काम भी करता है उस डेटा के ऊपर में। वो डेटा आता कहाँ से? Acquire from सराउंडिंग इन्वायरमेंट से आता है, ठीक है। सराउंडिंग इन्वायरमेंट से जो डेटा हमारे प-, जो डेटा उस group of connected group of connected devices में जाता है सराउंडिंग से, उसके ऊपर वो काम भी करता है, उस डेटा के ऊपर उसको कलेक्ट भी करता है, उसको फिर सेंड भी करता है, ठीक है। और ये सराउंडिंग इन्वायरमेंट से आता कैसे है? ग्रुप ऑफ जो डिवाइसेस है उसमें जो एम्बेडेड सेंसर्स है, प्रोसेसर्स है, कम्युनिकेशन हार्डवेयर्स है, इनके ज़रिए, ठीक है। देखो यहाँ पे मैं एक बार और समझाता हूँ। ऐसा छोटा-छोटा ऐसा डिवाइसेस है, ठीक है, ऐसा छोटा-छोटा ग्रुप ऑफ डिवाइसेस है। इस पूरे ग्रुप को हम लोग बोलेंगे इंटरनेट ऑफ थिंग्स, ठीक, पूरे ग्रुप को, ठीक है। तो आपस में क्या होता है कि ये लोग आपस में, ये जो ग्रुप्स है, ये जो डिवाइसेस अंदर में, ये जो स्क्वायर स्क्वायर मैंने बनाया है, ये आपस में डेटा को कलेक्ट करता है, सेंड करता है और एक्ट करता है, उसके ऊपर काम करता है। और ये डेटा इनको कहाँ से मिलता है? इनके आजू-बाजू से मिलता है, इनके सराउंडिंग से मिलता है। और सराउंडिंग से कैसे मिलता है इनको? इनके अंदर में ही, ये सारे डिवाइसेस के अंदर में ही एम्बेडेड सेंसर्स है, प्रोसेसर्स है, कम्युनिकेशन हार्डवेयर्स है, इनके ज़रिए इनको डेटा मिल जाता है अपने इन्वायरमेंट से, सराउंडिंग से। और जब इंटरनेट, जब, अ, आजू-बाजू से उनको, सराउंडिंग से उनको डेटा मिल जाता है, तब उस डेटा को वो लोग कलेक्ट करते हैं, सेंड करते हैं और उसके ऊपर एक्ट भी करते हैं, ठीक है। आई होप कि आपको इंटरनेट ऑफ थिंग्स समझ में आ गया है। इंटरनेट ऑफ थिंग्स जो है, जिसको आईओटी बोला गया है, ये ग्रुप ऑफ कनेक्टेड डिवाइसेज है, ये ग्रुप ऑफ कनेक्टेड डिवाइसेज है। कुछ ग्रुप, कुछ डिवाइसेज है जिसको हम लोग कनेक्ट कर दिए हैं, सारे कनेक्टेड डिवाइसेज उनका ग्रुप है। और वो करता क्या है, डेटा को कलेक्ट करता है, सेंड करता है और उसके ऊपर एक्ट करता है, ठीक है। और ये डेटा कहाँ से उनको मिलता है, कहाँ से वो एक्वायर करते हैं, अपने सराउंडिंग इन्वायरमेंट से एक्वायर करते हैं, एम्बेडेड सेंसर, प्रोसेसर और कम्युनिकेशन हार्डवेयर को यूज़ करके। ओके, कोई डाउट रहेगा तो ज़रूर कमेंट करना। These devices often known as smart devices, इन डिवाइसेस को ही स्मार्ट डिवाइसेस भी बोला जाता है आईओटी को। Can talk to other devices, ये दूसरे डिवाइसेस से कन्वर्सेशन भी कर सकते हैं। This process is called machine to machine communication. जब एक डिवाइस दूसरे डिवाइस से कम्युनिकेट करता है तब उसको हम लोग क्या बोलते हैं, machine to machine, M to M communication. These devices can then act on the information they get from one another. फिर एक दूसरे से जो इंफॉर्मेशन मिलता है उसके ऊपर वो एक्ट करते हैं। Humans can interact with these gadgets, और ह्यूमन बींग्स जो हम लोग हैं, ह्यूमन बींग्स जो है इन गैजेट्स के साथ इंटरेक्ट कर सकते हैं। To set them up by giving instructions. हाँ, but the devices can also work on their own without human inter-, intervention.
तो यहाँ बोला जा रहा है कि ह्यूमन बींग्स, हमारे जैसे जो लोग हैं, हमारे जैसे जो यूज़र्स हैं, इंडिविजुअल्स हैं, हम लोग क्या करते हैं, इन डिवाइसेस को, इन गैजेट्स को हम लोग यूज़ करते हैं, है ना। और यूज़ करने के लिए हम लोग इसको कुछ इंस्ट्रक्शंस दे देते हैं ताकि वो अपना काम करे। लेकिन ऐसे डिवाइसेस जो है, ऐसे डिवाइसेस जो है वो खुद ब खुद भी काम कर सकते हैं बिना ह्यूमन इंटरवेंशन के। इंटरवेंशन मतलब हस्तक्षेप, कि ह्यूमन का बिना इंस्ट्रक्शन के भी ऐसे डिवाइसेस काम कर सकते हैं। This technology allows for a level of real time information that humans have never had before. तो ये जो टेक्नोलॉजी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, इसको समझना है। ये जो आईओटी, इंटरनेट ऑफ थिंग्स जो है, इसका, इसका जो टेक्नोलॉजी है, ये क्या अलाउ करता है हम लोगों को पता है? Real time information, current information हम लोगों को दे देता है, ह्यूमन बींग्स को दे देता है, जो ह्यूमन बींग्स को पहले कभी ऐसा मिला नहीं है कोई डिवाइस जो देने वाला है इंफॉर्मेशन। मतलब अभी रियल टाइम में क्या होने वाला है, एकदम करेक्ट इंफॉर्मेशन तुरंत रियल टाइम में ऐसा डेटा इंफॉर्मेशन कभी दिया नहीं है कोई टेक्नोलॉजी ने। अभी देखो और क्लियर हो जाएगा। People can monitor their homes and families remotely to keep them safe. तो इस टेक्नोलॉजी को आईओटी मतलब इंटरनेट ऑफ थिंग्स को यूज़ करके पीपल क्या कर सकते हैं पता है? पीपल अपने होम्स को, अपने फैमिलीज़ को दूर बैठ करके भी सेफ रख पाएंगे, क्योंकि उनको इंफॉर्मेशन मिल जाएगा इस टेक्नोलॉजी से पहले ही कि कोई दुर्घटना होने वाला है, कोई दुर्घटना होने वाला है, कोई दिक्कत आने वाला है, कोई मिसहैप होने वाला है, कोई एक्सीडेंट होने वाला है। ये टेक्नोलॉजी हम लोगों को पहले ही बता देगा। तब हम दूर में भी बैठे रहेंगे तो कैमरा से देख लेंगे अपने घर को, अपने फैमिली को दूर से ही, और दूर से ही इंस्ट्रक्शन दे करके अपने फैमिली को सेफ रख पाएंगे, बचा पाएंगे। Businesses can improve processes to increase productivity and reduce material waste. और बिजनेस जो है, बिजनेस को और इम्प्रूव किया जा सकेगा ऐसे टेक्नोलॉजी को यूज़ करके, जिससे बिजनेस का प्रोडक्टिविटी, बिजनेस का जो प्रोडक्टिविटी है वो बढ़ जाएगा और मटेरियल का जो वेस्टेज होता है वो वेस्टेज भी नहीं होगा। Sensors in city infrastructure can help reduce road congestion. तो सिटी इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब सिटीज़ में जो सेंसर्स लगे होंगे इंटरनेट ऑफ थिंग्स के, आईओटी के, आईओटी के जो सेंसर्स है वो सिटी में भी लगे होंगे, तो वो हम लोगों को पहले ही इंफॉर्मेशन दे देगा, ठीक है, रोड के बारे में, ट्रैफिक के बारे में, जिसके, जिसके हेल्प से हम लोग रोड कंजेशन से बच पाएंगे। रोड में जो कंजेशन हो जाता है उससे हम लोग बच पाएंगे, भीड़ भाड़ से बच पाएंगे। And warn us when infrastructure is in danger और ऑफ क्रम्बलिंग।
और ऐसा टेक्नोलॉजी जो है ये हम लोगों को वार्निंग भी दे देगा कि कोई इंफ्रास्ट्रक्चर, कोई बिल्डिंग जो है वो डेंजर है, वो डेंजर ऑफ क्रम्बलिंग में है, ऐसे पोजीशन में कि वो टूट सकता है, कोई इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो गिर सकता है, कोई बिल्डिंग जो है वो गिर सकता है, वो गिरने से पहले इंफॉर्मेशन हम लोगों को मिल जाएगा इस टेक्नोलॉजी के द्वारा, आईओटी के द्वारा। Gadgets out in the open can monitor changing environmental conditions and warn us of impending disasters. और इसका, इससे रिलेटेड जो गैजेट्स हैं बाहर में, है ना, वो इन्वायरमेंटल कंडीशन को मॉनिटर करेगा। जैसे अभी वेदर रिपोर्ट मिल जाता है हम लोगों को पहले ही, है ना, लेकिन तुरंत होने वाला है तो तुरंत इंफॉर्मेशन नहीं मिलता है, बहुत पहले ही इंफॉर्मेशन मिलता है। एट ए टाइम अगर अचानक कुछ होने वाला है तो वैसा इंफॉर्मेशन तो नहीं मिल पाता है, मतलब बहुत मुश्किल होता है वैसा इंफॉर्मेशन निकालना। लेकिन ये जो इंटरनेट ऑफ थिंग्स है, है ना, ये कनेक्टेड डिवाइसेज जो है इंटरनेट ऑफ थिंग्स, ये जो है ये क्या करने वाला है, ये इन्वायरमेंटल कंडीशन को मॉनिटर करेगा, चेक करेगा और आने वाला जो डिज़ास्टर्स है, आने वाला जो तबाही है, भूकंप है, फ्लड है, कुछ भी फ्लड हो गया, वोल्केनो हो गया, तुम्हारा अर्थक्वेक हो गया, ये सब के बारे में पहले ही बता देगा हम लोगों को, ताकि हम लोग अलर्ट हो जाएंगे, तुरंत अलर्ट हो जाएंगे। As IoT becomes more sophisticated, the day is not far when your smart home will detect that you have fallen asleep. तो आईओटी जो है इतना सोफिस्टिकेटेड हो गया, इतना डेवलप हो गया है, तो वो दिन दूर नहीं when your smart home will detect that you have fallen asleep. वो दिन दूर नहीं जब तुम्हारा स्मार्ट होम, तुम्हारा घर आज घर है लेकिन आगे फ्यूचर में तुम्हारा घर स्मार्ट होम हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इंटरनेट ऑफ टेक्नोलॉजी उसमें लगा हुआ होगा और उस टेक्नोलॉजी की वजह से तुम्हारा घर जो है वो स्मार्ट होम हो गया होगा। अभी जैसे तुम्हारा फ़ोन स्मार्टफोन है, वैसे तुम्हारा होम भी स्मार्टफोन, स्मार्ट होम हो गया रहेगा, जो डिटेक्ट कर लेगा कि तुम सो गए हो और ऑटोमेटिकली क्या करेगा, टीवी को बंद कर देगा और लाइट्स को ऑफ कर देगा। सोचो ये दिन भी आने वाला है और पॉसिबल है आईओटी के द्वारा। ठीक है, फ्यूचर में स्मार्ट होम भी आने वाला है जो डिटेक्ट कर लेगा, देख लेगा कि तुम सो गया है, तुम्हारे सो जाने के बाद टीवी भी ऑफ कर देगा और लाइट्स भी ऑफ कर देगा। और before you start your day, your car will pull up your work calendar and automatically provide the best route to your meeting. और जैसे ही तुम अपना दिन को शुरुआत करने वाले रहोगे, तुम्हारा कार जो है वो भी स्मार्ट कार होगा और वो कार क्या करेगा, तुम्हारा दिन का जो काम काज रहेगा उसका कैलेंडर को निकाल लेगा और ऑटोमेटिकली तुम्हें सबसे अच्छा रूट बताएगा तुम्हें तुम्हारे मीटिंग तक पहुंचाने के लिए। सोचो ऐसा भी दिन आएगा। ठीक है, तो अभी हम लोग दो टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट पढ़ लिए, एक थ्री डी प्रिंटिंग और दूसरा इंटरनेट ऑफ थिंग्स, और तीसरा है ड्राइवरलेस कार्स, बिना ड्राइवर के कार। सोचो Self driving cars are the future of commuting. Self driving cars मतलब खुद ब खुद कार ड्राइव अपने आप ड्राइव होगा, ठीक है। तो फ्यूचर में जो हम लोग छोटे ट्रिप्स करने वाले हैं या जैसा भी ट्रिप्स करने वाले हैं, कम्यूटिंग मतलब ट्रिप्स वगैरह, तो उस वो जो है सेल्फ ड्राइविंग कार्स ही है। Almost all the major tech companies have invested a lot of time and money into building safe and efficient driverless cars. लगभग लगभग सारे मेजर टेक्नोलॉजिकल जो कंपनीज है वो इन्वेस्ट कर चुके हैं, अपने पैसे लगा चुके हैं, अपने टाइम को लगा चुके हैं किसमें, सेफ ड्राइवरलेस कार्स बनाने में। It's only a matter of time before such cars become a part of our roads. तो ये कुछ ही समय का बात है, कुछ समय बीतने दो, उसके बाद आप लोग देख लेंगे कि बिना ड्राइवर वाला कार भी रोड पे दौड़ने लगेगा। A driver's error is the most common cause of a traffic accident. Driver का जो गलती होता है वो सबसे कॉमन कॉज होता है, सबसे कॉमन रीज़न होता है ट्रैफिक एक्सीडेंट का। With ever rising traffic and complicated road systems, accidents are a major source of concern today. ठीक है, तो ट्रैफिक के बढ़ जाने के वजह से, रोड के कॉम्प्लिकेटेड हो जाने के वजह से आजकल एक्सीडेंट्स का जो नंबर है वो बहुत बढ़ गया है और आज के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट, बहुत ही कंसर्न हो गया है, ये बहुत ही बड़ा प्रॉब्लम बन चुका है। Self driving cars can be the answer to this problem. और सेल्फ ड्राइविंग कार अगर आ जाता है तो इस प्रॉब्लम से हम लोग छुटकारा पा सकेंगे। Autonomous vehicles will have the ability to avert potential road disasters by mapping busy routes and avoiding them. तो ऑटोनोमस व्हीकल्स जो है, ऑटोनोमस का मतलब खुद ही चल, चलने वाला गाड़ी, ऑटोनोमस का मतलब होता है खुद से कंट्रोल हो जाने वाला गाड़ी। तो खुद से कंट्रोल होने वाला व्हीकल्स, खुद से कंट्रोल होने वाला जो गाड़ी है, उनके पास एबिलिटी रहेगा, उनके पास ऐसा क्षमता रहेगा कि जो रोड में जो आने वाला डिज़ास्टर है, रोड में जो आने वाला नुकसान है, जैसे लैंडस्लाइड्स वगैरह हो जाता है, रोड में बड़ा बड़ा गड्ढा हो जाता है, अचानक से धरती धंस जाता है, तो उस तरह का जो डेंजर आता है, डिज़ास्टर आता है, उन सबको रोकने का क्षमता रहेगा ऐसा ऑटोनोमस व्हीकल्स के अंदर में। ठीक है, और ये सही रूट को मैप कर लेगा, सही रूट को चुन लेगा, है ना, और वैसे डिज़ास्टर्स को अवॉइड भी कर लेगा। तो इस तरह के ऑटोनोमस व्हीकल्स जो है, इनमें ऐसा क्षमता रहेगा कि डिज़ास्टर्स को, रोड में होने वाले डिज़ास्टर्स को ये क्या कर लेगा, मैप कर लेगा, और मैप करके सही बिजी रूट्स को चूज़ कर लेगा और हमको ऐसे डिज़ास्टर से बचा भी लेगा। These cars will not only decongest roads but make our roads lot safer. ऐसे कार जो है हमारे रोड को सिर्फ क्राउड से ही नहीं बचाएगा, कंजेशन से ही नहीं बचाएगा, बल्कि हमारे रोड्स को काफ़ी सेफर भी बनाएगा। डीकंजेस्ट मतलब फ्री करना, to make something less crowded, है ना। जैसे अभी ट्रैफिक जाम हो जाता है तो कितना क्राउड हो जाता है, भर जाता है, तो उसको बोलेंगे कंजेशन होना, कंजेस्ट। और डीकंजेस्ट का मतलब ट्रैफिक नहीं होना, ठीक है, क्राउड नहीं होना। तो रोड को क्राउड लेस कर देगा ये, ठीक है, डीकंजेशन से रोड जाम होने से भी बचाएगा और ये रोड को बहुत सेफ भी बनाएगा। They are also likely to be more environmental friendly as they will run on electricity and won't use harmful carbon based fuels. तो ऐसा लगता है कि ये इन्वायरमेंट फ्रेंडली भी होने वाला है ऐसा ड्राइवरलेस कार्स, क्योंकि ये सब कार जो है वो इलेक्ट्रिसिटी से चलने वाला है और ये सब हार्मफुल नहीं रहेगा। ये सब हार्मफुल कार्बन बेस्ड फ्यूल्स को नहीं यूज़ करने वाला, डीजल, पेट्रोल, केरोसिन ये सब चीज़ यूज़ नहीं करने वाला, ये सब कार्बन बेस्ड फ्यूल्स है। ओके, तो, अ, प्रॉब्ली ये सब इलेक्ट्रिसिटी से चलेगा और इन्वायरमेंट फ्रेंडली रहेगा, पोल्यूशन भी नहीं करने वाला है। At present these technologies are too nascent and expensive for mass consumption, but in the not too distant future these will these will become an inseparable part of our everyday life. Nascent का मतलब होता है नॉट येट फुल्ली डेवलप्ड, मतलब इस तरह का जो टेक्नोलॉजीज़ है एट प्रेजेंट जो है ये सब टेक्नोलॉजीज जो है अभी फुल्ली डेवलप नहीं हुआ है। ठीक है, काम तो चल रहा है लेकिन फुल्ली डेवलप नहीं हुआ है और काफ़ी एक्सपेंसिव भी है, काफ़ी महंगा भी है मास कंजम्पशन के लिए। मास कंजम्पशन का मतलब क्या होता है? मास कंजम्पशन का मतलब होता है बहुत ज़्यादा ज़्यादा मात्रा में हम लोग यूज़ करेंगे तब उसको बोलेंगे मास कंजम्पशन। तो मास कंजम्पशन के लिए सभी लोग अगर यूज़ करने के लिए अभी उतर जाएंगे तो सबको मिलने वाला है नहीं ये टेक्नोलॉजी, क्योंकि ये टेक्नोलॉजी अभी फुल्ली डेवलप भी नहीं हुआ है, तो मास कंजम्पशन के लिए रेडी अभी है नहीं। लेकिन नॉट टू डिस्टेंट फ्यूचर, लेकिन बहुत बड़ा, बहुत दूर लंबा फ्यूचर नहीं है अभी, उतना भी दूर नहीं है, उतना डिस्टेंस नहीं है, बहुत जल्द ये शुरू हो जाएगा। This, these will become an inseparable part of our everyday life, और ये हमारे लाइफ में इनसेपरेबल पार्ट बन जाएगा, मतलब ऐसा चीज़ बन जाएगा जिसको हम लोग अपने लाइफ से हटा नहीं पाएंगे। जिस तरह से स्मार्टफोन बन गया अभी, हम अपने लाइफ से स्मार्टफोन को हटा नहीं पा रहे चाह के भी, उसी तरह से ये जो टेक्नोलॉजी है ड्राइवरलेस कार्स, इनको, इनको भी हम हटा नहीं पाएंगे एक समय में नियर फ्यूचर में। तो ये चैप्टर यहाँ पे ख़त्म होता है। कैसा लगा कमेंट ज़रूर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे बताइए कोई और चैप्टर चेंजेस हुआ है तो, और मुझे मेल कीजिए, कमेंट कीजिए, मैं अपना ईमेल आईडी दूंगा, चैनल पे भी मेरा ईमेल आईडी मौजूद है, आप मेल कर सकते हैं मुझे पीडीएफ। और मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में इसका क्वेश्चन आंसर को लेकर के। चलिए, गुड बाय।